मार दूगा मास्टर को तुम दोनों में से जूता अच्छी तरह पालिश करना किसको आता है मुझे नहीं आता इसको बहुत अच्छी तरह आता है मास्टर है मास्टर तेरा नाम क्या है? बांडिया क्या है? डांडिया बांडिया बांडिया तू जूता पालिश करना सी नटवर इस घर के सारे जूते लाके इसको देदो चल मोची इतने सारे जूते अगर में फुटपास से पालिश करता तो इतनी कमाई होती कि एक अंदर में एक नाओ खाली दिलेता है यह थोड़े सो और पुराने जूते हैं इन पाहा साफ करके और कुछ जूते पैडों के साथ चल कर बाहर गए हैं जैसे वापिस आज आएंगे वो भी देंगे आज पाठा तू कर बनने बनने बाला जो थाला पैठा पैठा पढ़ाई कर रहे हैं नहीं नहीं ऐसा नहीं चलेगा जिसको जो काम दिया उसको खूदी करना पड़ेगा औ मैं कोई बोतल से निकला हुआ भूत हूँ कि एक बाद एक काम देते जा रहे हो अच्छा ये बताओ तुम दोनों मेंसे अच्छी तरह कपड़े धोना किसको आता है एक और का ये तो मैं हर्गिज नहीं करूँगा मैं बहुत अच्छी तरीक इस कपड़े दोता हूँ इसको बिल्कुल नहीं आता मैं इसको बिल्कुल सिखा दूँगा नहीं कपड़े महंगे हैं जो नहीं जानता वो धोएगा तो कपड़े फट जाएंगे तो ये काम तो तुमको ही करना पड़ेगा कि भी-गाट कि दर एक बात बताओ यहां कि लोगों ने पिछले दो साल से कपड़े नहीं धोए क्या है फाल तु बातों में वक्त भरबाद मत करो बाकी लोग भी अपने कपड़े ला रहे हैं इसलिए तनी मजदूरी करवार हैं इसको घर के बोलता है इसको जिला गोसित को नहीं कर देते हैं काम काने तो तुदे रसी में शुका दूंगा यह कुर्त इस राक्षश का है यह कुर्था मरे बड़े सहब का है मतलब इन राख्षशों में से और भी एक बड़ा राख्षश है नीची अवाज में बात कर यह लोग तो कुछ भी नहीं नहीं असली साहब तो वो हैं कि मंगल सिंगी चोहान गुजराद गए हैं आने वाले हैं कि इतनों खाड़ों पूर वालों क्या खाड़ों मैंखार नहीं सोथ दुगा मैं थी थोडी बौत गुज़राती मुझे भी आती नहीं जम्बू नहीं जम्मू नथी जाजा जाज जाज़ा घड़ खोड जाकर ता अपनेट मेरी खराब हो रही उपर से घड़ा को तो मैं कोई आपक तूर। और क्या चप्ति और मिधाय में क्या था वह क्या बोलता है गुजराती मैं घूंग रहा खागरा अब कुछ नहीं हो सकता आ ओसअह इस घर के आसूल है कि एक बार किसी नबाना कर दिया तो दो बारा उसको खाना नहीं मिल्ता भगवान जिलुम है पागल हो गया अच्छानक मुझे मेरा मालिक या इसलिए होशको बैठा अबे कोंचू यह तेरा मालिक नहीं है यह बड़े साप की कलोती बेन के कपड़े हैं जरा से भी फट गए ना तो बड़े साप तुझे पाट डालेंगे हाँ